Mix veg pakoda recipe. Welcome guys, welcome to my channel Kavita Goyal's world. तो गाइस, गर्मी का टाइम है और घर में गेस्ट आने शुरू हो गए हैं, समर वेकेशन शुरू होने वाली हैं, कई जगह शुरू भी हो गई हैं और घर में गेस्ट आ भी रहे हैं। तो ठंडे पानी के साथ या रिफ्रेशिंग ड्रिंक के साथ पकौड़े भी चलेंगे, कोई स्नैक तो चलेगा ही ना, पियेंगे तो नहीं ना, कुछ खाएंगे भी। तो ये हमने ले लिया बेसन, इसमें डाला नमक, हल्दी, मिर्च, भुना जीरा पाउडर और सूखी पुदीना। और अच्छी तरह से डालने के बाद इसके अंदर हम पानी डाल के इसका एक बैटर बनाएंगे, बहुत अच्छा वाला बैटर बनाएंगे। ये देखिए, ये बन गया बैटर। और यहाँ इधर हमारे हैं बैंगन, गोभी और आलू। तो ये देखिए, हमने बैंगन को डाल दिया है, ऐसे स्लाइस करके डालना है और एक एक करके हम इसको डालेंगे तेल के अंदर, गरम तेल के अंदर। और वही है मेरी दादी साहब वाली कढ़ाई एवरग्रीन। तो इसी तरीके से हम आलू के जो स्लाइस हैं गोल गोल हमने काटे हैं, इसको भी डालेंगे, गोभी भी डालेंगे और तीन टाइप के हम पकौड़े बनाएंगे। आप कुछ भी, आप जो वेजिटेबल जो आपको अच्छे लगते हैं, आप उसका भी आप पकौड़ा बना सकते हैं। इसमें कोई वो नहीं है कि रूल कि ये नहीं बना सकते, ये बना सकते हैं। जिसको जो पसंद है उसको वो पकौड़ा बनाइए। आप ब्रेड पकौड़ा भी बना सकते हैं, आप कुछ भी बना सकते हैं, आप सिंपल बेसन के पकौड़े भी बना सकते हैं। और सिंपल बेसन के पकौड़े बनाने के बाद आप उसको कढ़ी बनाइए और कढ़ी के अंदर डालिए, तो ये एवरग्रीन हो जाती हैं, पकौड़े भी बन जाते हैं साथ में कढ़ी के लिए, और पकौड़े के पकौड़े और कढ़ी की कढ़ी। तो जब घर में गेस्ट आ रहे हों तो स्नैक के तौर पर आप ऐसे पकौड़े बना लीजिए और खाली बेसन के पकौड़े बना करके उसको कढ़ी में डाल दीजिए, या आप ये वाले पकौड़े भी कढ़ी में डाल सकते हैं। तो देखिए कितना इजी काम हो गया, एक टाइम का आपका स्नैक भी बन गया और एक टाइम का आपका खाना भी बन गया। तो ये मेरे पकौड़े सिक गए हैं, मैंने इनको फ्लिप कर दिया है और ये देखिए कितने कुरकुरे लग रहे हैं, कितने टेस्टी। ये देखिए अभी अच्छी तरीके से सिक गए हैं और अब हम निकाल लेते हैं। आप इसके अंदर प्याज के पकौड़े भी बना सकते हैं जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। मैंने तो नहीं बनाए हैं प्याज के, लेकिन मैंने तो ये आलू, गोभी और बैंगन के बनाए हैं। आप इसके ब्रेड के भी बना सकते हैं। इसी तरीके से आप पकौड़े बना करके आप स्नैक बना सकते हैं, झटपट बन के तैयार हो जाएंगे और साथ में कढ़ी की पकौड़ियाँ भी। और हाँ, छोटी छोटी बेसन की पकौड़ियाँ बना करके अगर आप उसको लस्सी में डालेंगे, जो मैंने वेज यखनी पुलाव में मैंने बनाया था लस्सी वैसी वाली, तो उसके अंदर छोटे छोटे पकौड़े डाले थे और साथ में डाला था मैंने फ्राई करा हुआ कड़ी पत्ता। तो आप इस तरीके से अगर आपके घर में गेस्ट आए हैं या आप अपने घर के लिए भी बनाना चाहते हैं तो आप इस तरीके से पकौड़े बना सकते हैं। वेजिटेबल पकौड़ास विद छोटे छोटे बेसन के पकौड़े, जो आप रायते में भी डाल सकते हैं और जिसकी आप कढ़ी भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने एक ही वीडियो के अंदर आपको तीन तीन डिशेस बता दी हैं कि आप इस तरीके से बना सकते हैं। तो ये मेरा सेकंड बैच चला गया है और हम इसको भी अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। अब ये वन साइड से फ्राई हो रहे हैं, इसको थोड़ी देर बाद हम फ्लिप करेंगे। तो ये सारे बैंगन एंड पोटैटो के, आलू के पकौड़े हैं ये। और ये देखिए बन के तैयार हो गए हैं। हमारे मेयोनीस है, मेयोनीस के साथ हमने वही भुना जीरा और पुदीना डाला है और साथ में ये सॉस है। आप चटनी भी बना सकते हैं पुदीने की, हरे धनिए की। और ये पकौड़े हमारे बन के तैयार हो गए हैं। तो आप भी एक लुक लीजिए और देखिए कितने यमी और कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं। आप भी जब आपके घर में गेस्ट आए या आप ऑर्डिनरी डेज़ में भी आप बनाना चाहें, ज़रूरी नहीं है ड्रिंक, कोई सॉफ्ट ड्रिंक या कोई रिफ्रेशिंग ड्रिंक ही चाहिए। भूख तो लगती है ना, और कुछ ना कुछ नया खाने का मन करता है, तो आप इस तरीके से पकौड़े बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं समर्स को। तो गाइज़ मैं अपना ये वीडियो यहीं एंड करती हूँ। अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Kavita Goyal's World को मिलती हूँ अगले वीडियो में किसी और नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down.
तब तक के लिए Bye and take care.
Everybody knows I ain't faking now.